Hey guys, welcome to the channel. और आज का व्लॉग हम स्टार्ट कर रहे हैं हमारे नए घर से। और ये देखिए पीछे का व्यू, बारिश हो रही है, आपको आवाज़ सुनाई दे रही है? फ्लाइट्स एक के बाद एक, एक के बाद एक टेक ऑफ कर रहे हैं। तो बस आ, हम अपने नए घर में हैं और ग्रीनरी देखिए गाइस, इतनी खूबसूरत है, इतनी खूबसूरत व्यू है। इस ग्रीनरी को देख के इस घर में रहने का मज़ा ही कुछ और है। बहुत अच्छा लग रहा है और बहुत पॉजिटिविटी है, उजाला है, मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। और मैं आप लोगों को आशीष से मिलवाती हूँ और उससे पूछती हूँ कि उसको कैसा लग रहा है। आशीष अपने लिए किचन में ब्रेकफास्ट बना रहे हैं, तो चलिए चलते हैं और आशीष से पूछते हैं कि उसको कैसा लग रहा है। मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है।
तो गाइस, हम अपने नए घर में इस तरह से अपनी गुजारा ज़िंदगी गुजारा कर रहे हैं। आशीष का यहाँ पे ओट्स बन रहा है। ये Induction ने हमें बचा लिया। आप क्या कहना चाहोगे?
बढ़िया है, Induction है, अच्छा है।
मैंने तो कल इसमें खिचड़ी भी बना लिया था, अब ओट्स बन रहा है।
ओट्स तो मेरे रोज ये पीनट बटर है।
ये आपने क्या डाला है? वाह वाह, सही है।
Yes, peanut butter, eggs and oats.
और अच्छा, और कैसा लग रहा है आपको इस नए घर में?
It's nice, location is nice और वेदर भी अच्छा है और
लेकिन जब से हम आए हैं बारिश ही बारिश हो रही है, है ना?
बारिश ही बारिश हो रही है। सो, अच्छा है, बढ़िया है। और जो काम अपना जिस काम के लिए आए हुए हैं आ, वो काम भी हो रहा है।
हम्म,
So yes, feeling nice.
ठीक।
आपको कैसा लग रहा है?
मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है।
हम्म, यही फ्लैट।
मतलब यहाँ पे जो भी, मतलब इस फ्लैट को जो भी लेगा उनको अच्छा ही लगेगा।
हम्म, हाँ, यस, एक एकदम ब्रांड न्यू फ्लैट है, तो कभी इसमें कुछ हुआ नहीं है।
बहुत पॉजिटिविटी है घर का, है ना? हाँ।
और हम लोग भी बड़े पॉजिटिव लोग हैं, तो हमारी वाइफ से भी थोड़ा बहुत अच्छा हो गया है।
हम्म हम्म
प्लस लोकेशन अच्छी है एंड व्यू ऑसम है।
हम्म
सो, उसके कारण सोने पे सुहागा काइंड ऑफ थिंग हो गई है। तो मेरा जो है ओट्स बन चुका है और इसको कर देता हूँ बंद।
बढ़िया।
और हमारे पास फ्रिज नहीं है यहाँ पे, तो हम लोग इससे काम चला रहे हैं। एक्चुअली छोटा पैक लाता हूँ तो दो दिन चल जाता है हमारा, अगर हम लोग ज़्यादा कुछ यूज़ नहीं करते हैं तो। ये बिना फ्रिज के भी आप इसको बाहर स्टोर कर सकते हो। हमने बड़ा वाला पैक भी रखा हुआ था, ये वाला,
तो इसको हमने तीन दिन चला लिया है।
तीन दिन चला लिया इसको बिना फ्रिज के, और ये ख़राब नहीं हुआ था।
हाँ,
थोड़ा सा इतना बचा था तो आज ख़राब हो गया था, तो मुझे अंदाज़ा था, तो मैंने ये यस तीन दिन चलाया मैंने, वेदर पे डिपेंड करता है।
तो ये तीन दिन तक चल सकता है ये दूध। हाँ, जब से हम यहाँ पे आए हैं तब से बारिश हो ही रही है। और यहाँ पे हमने अपना छोटा सा आशियाना बना लिया है। Your tasty breakfast.
और गाइस आप लोग को एक बात बतानी है मुझे, जैसे कि हम लोग वेजिटेरियन हो चुके हैं, आ, तो आ, सेमी वेजिटेरियन वो बहुत पहले से था, क्योंकि फ्लाइट दिखा सकते हैं।
कह रहे थे
मैं ये कह रहा था कि जैसे कि हम लोग वेजिटेरियन हो चुके हैं, तो सेमी वेजिटेरियन मैं पहले से था, चिकन मटन पहले से प्रेफर नहीं करता था खाना में, और अंडे भी बंद कर दिए थे मैंने। अंडे मैंने ड्यूरिंग कोविड बंद कर दिए थे क्योंकि बर्ड फ्लू भी आ गया था और मैं चाहता नहीं था कि कुछ खा लूँ बाहर का, I mean ऐसा कुछ बीमारी वाला कोई फूड खा लूँ, तो वो अंडे भी अवॉइड कर रहा था मैं खाने के लिए। और उसमें वर्कआउट वगैरह भी नहीं कर रहा था और कुछ रिक्वायरमेंट भी थी नहीं मेरी, फिजिकल एक्टिविटी हो नहीं रही थी घर पे, तो प्रोटीन इंटेक उतना नहीं ले रहा था। बट अभी काफ़ी भागदौड़ करनी पड़ रही है मुझे, और मैं भी नेक्स्ट मंथ मैं वापस ट्रेनिंग चालू करूँगा अपनी, आ, जिसके लिए मैं पिछले दो ढाई साल से रुका हुआ हूँ। और मैंने अपना जो वेट लॉस किया था ट्रेनिंग से, वो सब बीच में ही रुका हुआ है, I mean मैंने मेंटेन करके रखा हुआ है। सो, मैंने अंडे खाने चालू कर दिए हैं क्योंकि मुझे अभी प्रोटीन इंटेक रखना पड़ेगा और मैं ज़्यादा वे प्रोटीन पे डिपेंड नहीं होना चाहता हूँ। तो अंडे मुझे डेली के रिक्वायरमेंट होते हैं दस से बारह, तो मैं अपनी प्रोटीन की इंटेक सिर्फ अंडों से ले रहा हूँ, और बाकी मैं ज़िंदगी भर वेजिटेरियन रहूँगा, I mean किसी का खून खराबा नहीं करूँगा। तो अंडे की सिर्फ परमिशन ली है मैंने खाने की अपने आप से, तो अंडे मैं प्रेफर करता हूँ खाना, तो मैं अंडे खा रहा हूँ।
Very good.
कैसे भी हम मैनेज कर रहे हैं, किसी तरह से यहाँ रह के खाना पीना सब कुछ मैनेज हो रहा है। आप लोगों को पता ही है हमारा बहुत ही सिंपल खाना रहता है, जो कि Induction हमारे जो खाना बनाने का जो रिक्वायरमेंट है वो उस Induction फुलफिल कर रहा है। आप लोग को भी इमरजेंसी के लिए कभी कभार ना Induction हर किसी के घर पे होना चाहिए, ज़रूरत के टाइम पे बहुत काम आता है। उसमें चाय बन जाती है, मेरी खिचड़ी बन जाती है, आशीष के ओट्स बन जाते हैं, और क्या चाहिए मेरे लिए तो खिचड़ी बन जाए तो और क्या चाहिए।
बढ़िया, बस हम लोग इसी तरह से मैनेज करके चल रहे हैं। तो ये फ्लैट हमें सेल करना है, इसलिए हम यहाँ आए हैं, क्योंकि अभी थोड़े दिनों में आ, लोग आएंगे फ्लैट को देखने के लिए एंड फिर इसके लिए अगर हम यहीं पे रह के लोगों को दिखाएं तो अच्छी बात होगी, हम अच्छे से दिखा सकते हैं पूरे फ्लैट को। और होप सो फिंगर्स क्रॉस्ड कि जल्द ये फ्लैट सेल हो जाए तो फिर हम मुंबई वापस जाए। आ, हमारा ऐसा ही प्लानिंग है, तो देखते हैं क्या होते हैं, सब कुछ माता रानी के हाथों में है। सो होप सो सब अच्छा हो। गाइस, मैं आप लोग को एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाने जा रही हूँ जिसके बारे में आशीष आप लोग को बताएंगे।
और जिसके बारे में मौमिता बात कर रही है वो है ये। अब ये देख के तो समझ में नहीं आएगा आपको क्या है, हालांकि ये देख के आपको दूर से समझ में आ जाएगा कि ये आपका मिलता जुलता नूडल्स है। और हालांकि मैगी खाना मैं प्रेफर ज़्यादा नहीं करता हूँ, लेकिन स्टूडेंट्स हैं और जो लड़कियाँ हैं वो ज़्यादा मैगी खाती हैं, और कॉल सेंटर वाली भी जो ऑफिस वाले होते हैं बेचारे वो भी खाना पसंद करते हैं क्योंकि उनके पास एक ही मील होती है इंस्टेंट वाली। तो गाइज़ कल हमें ये मिला है और मे बी ये मैगी का रेप्लिका हो सकता है और रिप्लेस कर सकते हैं आप मैगी को इससे, आ, क्योंकि आ, फ्री प्रमोशन है, हमारा चैनल बहुत छोटा है तो हमको वो ऐसा एडवर्टीजमेंट मिलती भी नहीं है, तो हम लोग फ्री कर रहे हैं। फ्री इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये है देसी टाटा, और टाटा कंपनी को मैं बहुत एडमायर करता हूँ और रतन टाटा जी को भी बहुत एडमायर करता हूँ, तो उनकी कंपनी का मैं प्रमोशन कर रहा हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट। यस, तो यस ये है नूडल्स और ये नो मैदा है और पेपर मसाला है, काली मिर्च वाला इसमें मसाला दिया हुआ, नो प्रिजर्वेटिव है जो मैगी में होते हैं वो इसमें नहीं है। क्विक क्विजिन है, मतलब हम जल्दी से बना सकते हैं फटाक से, और पता नहीं इसमें कुछ कुछ दिया है, अलग अलग फ्लेवर होते हैं, तो हमने ब्लैक पेपर वाला लिया है और पेपर मसाला नूडल है। साइड में पैकिंग बहुत अच्छी की हुई है, हमारी देसी कंपनी है, बहुत अच्छी कंपनी है। आ, पीछे पूरा दिया हुआ है इसमें, और साथ में एक आपको फॉग भी मिलता है, साथ में आपको नैपकिन भी दी जा रही है साथ में, और काफ़ी बड़ा है ये, आ, सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ का है। और मेरे ख्याल से इसमें दो से तीन लोग खा सकते हैं अगर थोड़ा थोड़ा आपको खाना है, या दो लोगों के लिए सफिशिएंट होगा खाना। दो मिनट वाला ऐसा किताब नहीं है इसमें, वो देखना पड़ेगा मुझे क्योंकि ये मेरा फर्स्ट टाइम है। और इसमें लिखा है place in hot water for three to five minutes, तो वो रखना पड़ेगा। और अगर आप माइक्रोवेव में रख रहे हैं तो वो सिक्सटी सेकेंड्स के लिए रखना पड़ता है। आ, कैलोरी वगैरह इसमें सब दी हुई हैं जो कि नॉर्मली होता है, मिलेगा ही आपको। तो we are very happy, और हमको इसमें फोक मिल रहा है, नैपकिन मिल रही है, सब मिल रही है, तो आप रेडी टू गो हो, आप कहीं भी जाके इसको गर्म करके खा सकते हैं। और इसको खाने के बाद ही मैं डिसाइड करूंगा कि ये मैगी का रिप्लिका होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। हालांकि अगर आप मैगी खाने का शौक़ रखते हैं तो आप इसको ज़रूर ट्राई करिए, और इसको खाने के बाद ही मैं इसका आगे का रिव्यू दूंगा। और I hope कि शायद मैं भी इसको रिकमेंड करूँ अपने लिए, कभी कभी मुझे भी चीट मील खानी पड़ती है तो थोड़ा टेस्ट चेंज के लिए मैं खा सकता हूँ। और मौमिता के लिए सही है कि नहीं वो भी मैं आपको खाने के बाद बताऊँगा। तो जाओ बनाओ। साइड से खुलेगा ना, ये साइड है, ये साइड है इसलिए।
ओए होए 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 गाइस, इसकी बहुत ही अच्छी पैकिंग है। ये फोक दिया हुआ है, इसके साथ मसाला है। And do not boil tray, ये क्या लिखा है, do not peel open at the tray cover before heating on stove. Boil water on stove in a large vessel. Once it boils, take the vessel off the stove.
तो बनाने के लिए हम लोग हो चुके हैं तैयार। तो थोड़ा सा एक्साइटमेंट आया आज के आज की मॉर्निंग में। इतनी अच्छी पैकिंग दे दी है कि खुल ही नहीं रहा है, तो उसके लिए अपन को करना पड़ेगा इसका मर्डर। ये हमारे पास सीजर और ये अपन ने मारा यहाँ से कट। तो गाइस ये जो है ये पूरा गीला है,
इसको गर्म पानी में रखना पड़ेगा। I think मुझे पानी थोड़ा और कम करना पड़ेगा, रुको, शायद अभी भी पानी ज़्यादा है।
चलाओ मत उसको, पानी बहुत ज़्यादा है, गर्म है शायद बहुत। सो uh, खाना थोड़ा अटपटा लग रहा है, वो इसलिए कि ये नॉर्मल मैगी जैसा नहीं था। हमने जब उसको खोला तो ये ऑलरेडी ग्रेवी में था, I mean wait था, ड्राई नहीं था, तो पानी ज़्यादा हो गया। आज पहली बार हमने बनाया है तो उतना फ्लेवर खुल के नहीं आ रहा, लेकिन ये नॉर्मल साधारण नूडल्स जैसा लग रहा है, जैसे नूडल्स होते हैं वैसा लग रहा है। तो ज़्यादा मैगी वाला टेस्ट नहीं मिलेगा इसमें आपको। तो इसमें मैगी जैसा फ्लेवर नहीं आएगा ना, तीखा वीखा जो एक मैगी का जो एक फ्लेवर आपको मिलता है वो नहीं मिलेगा। नॉर्मल नूडल जो हम घर पर बनाते हैं उसका फ्लेवर आ रहा है। जो डाइट वाले लोग होते हैं वो ज़्यादातर काली मिर्च डाल के ही बनाते हैं नूडल्स को, क्योंकि ये मैदे का नहीं है, ये मैदे का नहीं है, पर किसका ये नहीं बताया इसमें, ये मैदा नहीं है, लेकिन ज़ीरो परसेंट मैदा है। वीट है या नहीं है मैं भी श्योर नहीं हूँ कि उसमें मेंशन नहीं है। खाने में अच्छा लग रहा है, पानी ज़्यादा हो गया तो थोड़ा सा फीका हो गया है, थोड़ा सा ज़्यादा ये बॉईल हो गया है। सो नेक्स्ट टाइम हम लोग अच्छे से बनाएंगे भी, फर्स्ट टाइम था हमारा। दो लोगों के हिसाब से बहुत कम है, एक के हिसाब से ठीक है, दो लोगों के हिसाब से कम है। दो के हिसाब से स्नैक्स के हिसाब से आप खा सकते हो, it's good. तो मैं खा लेता हूँ उसको अभी, हाँ ठंडा हो रहा है और देखता हूँ खा के क्या होता है मेरे को। कुछ हुआ रात तक तो मैं आपको ज़रूर बताऊँगा।
एक बार आप लोग ट्राई करिए और आप लोग बताइए कि आपको कैसा लगा। आप मैगी खाती हैं तो एक बार इसको भी ट्राई कर लीजिए, ट्राई करने में कोई हर्ज नहीं है। अगर आपको अच्छा लगे कभी तो इसी ब्लॉग के नीचे कमेंट में आके ज़रूर बताइए कि आपने ट्राई किया और आपको कैसा लगा।
Two hours later.
तो मेरा ब्रेकफास्ट जो था वो मॉर्निंग में हो चुका था और अब दोपहर के बज चुके हैं दो बज के पच्चीस मिनट और मोमिता ने अपना खाना बना लिया है Induction में। और Induction में खाना बनाना आजकल बहुत इजी पड़ रहा है। तो Induction में खाना बनाने में बहुत मज़ा आ रहा है हम लोग को। मेरा ब्रेकफास्ट भी बहुत जल्दी बन जाता है और मोमिता की खिचड़ी भी बहुत जल्दी बन जाती है। तो अभी मोमिता खा रही है अपनी दलिया खिचड़ी और थोड़ा सा स्नैक्स के साथ खा रही है। देखते क्या खा रही है। ओह
मेरी दलिया खिचड़ी जो कि बहुत बहुत स्वादिष्ट बना है, very very tasty।
tasty, oh my God.
और मैं नमकीन के साथ खा रही हूँ।
तो टेस्टी नमकीन है या दलिया खिचड़ी है?
दलिया खिचड़ी बहुत टेस्टी है।
और नमकीन के साथ खाने में और अच्छी लग रही है।
हम्म
ओके, आपकी एक्टिविटी को देख के मुझे ऐसा लगता है अभी की कि आप गैस में खाना छोड़ के Induction में खाना ना बनाने लगो।
सच में बहुत इजी है,
हाँ, बस बटन दबाओ और हो गया, बन अच्छा जाता है, टेस्टी लगता है थोड़ा।
टेस्टी लगता है और बहुत सादा, मतलब हम जैसा खाना खाते हैं ना, सादा खाना बहुत टेस्टी बन जाता है Induction में।
हम्म, या तो आप चूल्हे पे बनाओ या फिर Induction में बनाओ।
हम्म कोलकाता में जो एक नमकीन मिलता है जिसका नाम है बहुत फेमस मुखरोचक, तो ये मुखरोचक नमकीन है और मेरी खिचड़ी, इसका जो कॉम्बिनेशन बना है अमेजिंग है। आप लोग प्लीज़ बनाइए और ज़रूर खाइए।
और जो भी ये फ्लैट खरीदेगा भाई, पेंटिंग अच्छे से करवा लेना पीछे से। बहुत टाइम हो गया हम लोगों ने कुछ किया नहीं है, बिल्डर ने ऐसे ही दिया था तो हम लोग ने ऐसे ही रखा हुआ है।
सही बात है।
अच्छे से करा लेना आप लोग, कोई बात नहीं, हम लोग टेम्परेरी हैं।
हाँ। टेक चाय।
वाह,
एक चॉप ऑलरेडी खा लिया आपने?
हाँ, आप वीडियो रिकॉर्ड कर रहे थे तो मैंने खा लिया। चाय पीते हैं, चलो चीयर्स।
चीयर्स। और चाय कैसी बनी?
चाय बहुत बढ़िया बनी, मस्त।
Induction वाली चाय अच्छी लग रही है ना?
उबाल सही आता ना उसमें, प्रॉपर उबाल।
हम्म हम्म
गैस में तो कंट्रोल नहीं रहता ना, इसमें कंट्रोल रहता है।
हम्म
और ये बालकनी में खड़े होने में मुझे डर लगता है, ये छोटी है ना मेरे लिए,
क्यों? हम्म हम्म
झुकना ज़्यादा और खड़ा रहूँगा तो ऐसा लगता है ठूं।
मस्त आ रहा है, आपके पीछे भी मस्त ग्रीनरी है।
मेरे पीछे तो कंक्रीट है।
तो गाइस अब हो गई है शाम। इस व्यू के साथ ये चाय तो बनती है, तो इस चाय के साथ मज़े लेते हुए आज का व्लॉग हम यहीं ख़त्म करते हैं। मिलते हैं आप लोगों से एक और नए व्लॉग पे। तब तक के लिए guys take care, stay safe and please please don't forget to subscribe our channel, that is Couple Saga Vlog. See you all soon, bye bye.